हर्याना में चुनावों की तारीक जैसे जैसे नस्दीक आती जा रही है वैसे वैसे कॉंग्रेस बिखरती हुई नजर आ रही है हर्याना कॉंग्रेस में बवाल थमने का नाम नहीं ले रहा है सूबे में कॉंग्रेस के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष अशोक तवर ने कॉंग्रेस के खिलाफ ही मोर्चा खोल दिया अशोक ने अपने समर्थकों संग राजधानी नई दिल्ली में सोनिया गांधी के आवास पर जम कर हंगामा किया अशोक ने कहा कि आज राजनीती हत्या करने का प्रयास है उन्होंने पार्टी निर्दत्व पर हमला बोलते हुए कहा कि जब भाजपा में विधायकों की टिकेट कट सकती है तो इन निकम में विधायकों की क्यों नहीं कट सकती अशोक का गुस्सा यही नहीं थमा और राहुल गांधी को भी आड़े हाथ ले लिया उन्होंने कहा कि राहुल गांधी ने कहा कि निगम के चुनाव पार्टी के चिन पर लड़ना चाहिए लेकिन किसी ने नहीं सुनी जिनके पास बावर और पैसा है उनकी सुनवाई हुई अशोकतवर ने ये भी आरोप लगाया कि सोहना विधानसबा सहित कई विधानसबा सीटे रुपे लेकर बेचती गई इतना ही नहीं सोहना विधानसबा की सीट तो 5 करोण में बेचती गई अशोक तवर ने हंगामे के दोरान कहा कि मैंने 5 साल से कॉंग्रेस को खून पसीने से सीचा है तो उनको टिकेट क्यों मिल रही है जो अभी आए है या हमेशा से कोस्ते आए है हर्याना में लीडर्शिप खत्म कर दी उन्होंने दावा किया कि पिछले 3 महीने में 6 बार भाजपा ने बुलाया लेकिन हम मरेंगे मिटेंगे कॉंग्रेस के ही साथ इस दोरान अशोक तवर ने अपने सहयोगियों से कहा कि वो चुनाव लड़ने के लिए अपने फॉर्म तयार कर ले अगर पार्टी का टिकेट मिला तो अच्छा है वर्ना जो आप करेंगे हम आपके साथ है अशोक तवर ने कहा कि पिछली बार भी सरकार भाजपा की नहीं बनी थी बनवाई गई थी चौदा लोग जो भाजपा के ML हैं वो यहीं से भेजे गए हैं इतना ही नहीं अभी के साथ MP के बैग्राउंड को चेक करें तो वो भी कॉंग्रेसी ही है हर्याणा में चुनावों से पहले जिस तरह की आंधी उठ रही है उसमें कॉंग्रेस की आला नेतित्वने जैसे तैसे पूर्व सीम भूपेंद सिंग घुड़ा को चुनावों में कॉंग्रेस के साथ रहने के लिए तो मना लिया लेकिन अब सूबे में कॉंग्रेस कारेकरताओं को एक साथ लखने में और समर्थ हो रही है जिसका खामियाजा उनको आने वाले चुनावों के परिणामों में भूगतना पड़ सकता है जो कि कॉंग्रेस के लिए सही नहीं है क्योंकि वह पहले ही लोगसभा चुनावों में बुरी तरह से हार देख चुकी है अब इस समय में कॉंग्रेस और राहुल गांदी पर इस तरह के आरोप महराश्चों और हर्याना चुनाव के लिए घाटे का सौधा साबित हो सकता है जिस तरह के हालात है उससे तो कॉंग्रेस का चुनावों में जीत पाना मुश्किल नजर आता है लेकिन अगर इसी तरह चलता रहा तो कॉंग्रेस के कारेकरताओं को भी एक जुट रखना मुश्किल हो जाएगा इसी तरह की खबरे में आपके लिए लाती रहूंगी तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे ओपीनियन पोस्ट इंटरनेट टीवी साथी हमारे चानल को सब्सक्राइब करने ना भूले और बेल आइकन दबाएं